इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी। Bharglob सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत Injection का इस्तेमाल इन्फेक्शन के जोखिम को कम करने के लिए उन लोगों के शरीर के प्राकृतिक इम्यून सिस्टम को मज़बूत करने के लिए किया जाता है, जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो गया होता है। यह स्वस्थ मानव रक्त से बनाया जाता है, जिसमें कुछ निश्चित रक्त पदार्थों, एंटीबॉडीज का उच्च स्तर होता, जो इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करता है। Bharglob सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत Injection ट्रांसप्लांट के बाद पहले सौ दिनों में 20 वर्ष से अधिक आयु के बोन मेरो ट्रांसप्लांट वाले रोगियों में इन्फेक्शन को रोकने के लिए प्रभावी होता है। इसका इस्तेमाल रोगियों के इलाज में किया जाता है, जहां एंटीबॉडी बनाने की क्षमता गंभीर रूप से प्रभावित होती है, जिससे उन्हें इन्फेक्शन का अधिक जोखिम होता है। Bharglob सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत Injection आपको वे एंटीबॉडी देता है, जिन्हें आपका शरीर अपने आप नहीं बना रहा है, ताकि आप इन्फेक्शन से लड़ सकें। बच्चे और वयस्क दोनों के लिए यह चिकित्सा उपयोगी हो सकती है। यह Injection के रूप में लगाया जाता है। Bharglob सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत Injection को लगाने के कुछ समय बाद आपका किसी भी साइड इफ़ेक्ट के लिए डॉक्टर आपकी निगरानी करेगा। Bharglob सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत Injection से कभी कभी साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे पीठ दर्द, ठंड लगना, फ्लशिंग, चेहरे, कान, गर्दन और ट्रंक में गर्माहट का सेंसेशन, चक्कर आना, सिर दर्द, मिचली आना, ब्लड प्रेशर घट जाना और मांसपेशियों में दर्द। अगर आपको इनमें से किसी या किसी अन्य साइड इफ़ेक्ट का अनुभव होता है या आपको अपनी तबीयत खराब लगती है, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। इन प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीके हो सकते हैं। इसका उपयोग करने से पहले अगर आपको खून के थक्कों की कोई समस्या है और अगर आपका हाल ही में एक वैक्सीनेशन हुआ या होने की योजना है, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। यह पता नहीं है कि गर्भावस्था या स्तनपान के दौरान यह दवा पूरी तरह सुरक्षित है या नहीं, इसलिए कृपया अपने डॉक्टर से सलाह लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।